ये हाथी साथी नहीं है, यह तो डरावना है और इसको देखकर लोग घरों में दुबक रहे हैं तो यह हाथी उनके घर के बाहर तोड़फोड़ करने लगता है। हाथी ने गांव में तबाही मचाना शुरू कर दिया। कई घरों के आगे रखे अनाज भंडार को भी तोड़ दिया तो कई घरों की दीवार पर भी हमला किया। गांव के अंदर गलियों में इस हाथी के आगे जो भी आता गया सब नष्ट करता गया। इस वीडियो में आप देखिए कि हाथी का खौफ गांव में जब पसरा तो लोग भगवान को याद करने लगे कि किसी तरह उनको इस हाथी के संकट से मुक्ति दिलाए। यह जंगली हाथी घंटों गांव में घूमता रहा। कभी घर के गेट तो कभी दीवार तो कभी रास्ते में पड़े बाइक को कुचलना शुरू किया और वन विभाग की टीम हाथी के पीछे शोर मचाते हुए किसी तरह इस हाथी को गांव से निकालने की कोशिश में लगी रही। कभी-कभी तो यह हाथी लोगों पर आक्रमण करने भी दौड़ता और तब लोगों की भीड़ जान बचाने भागती। दरअसल नेपाल जंगल का एक जंगली हाथी आज सीतामढ़ी में बैरगनिया इलाके को घंटों दहशत में डाल दिया। नेपाल के रौतहट के जंगल से भटककर एक जंगली हाथी बैरगनिया के रास्ते भारत में शनिवार की देर रात घुस आया। यह हाथी बैरगनिया के जुड़ियाही चकवा गांव के खेत खलिहान में तबाही मचाते हुए सुप्पी इलाके में प्रवेश कर गया। जंगली हाथी को गांव में प्रवेश करता देख ग्रामीण दहशत में आ गए। ग्रामीणों ने हाथी को भगाने की काफी कोशिश की, लेकिन हाथी ने ग्रामीणों को खदेड़ दिया। उसके बाद इसकी सूचना पुलिस और स्थानीय प्रशासन को दी गई। तब तक हाथी सुप्पी प्रखंड के सुनौल सुब्बा गांव के सरेह में पहुंच गया। इसके बाद बैरगनिया के लोगों ने तो राहत की सांस ली, लेकिन सुप्पी प्रखंड के लोगों में दहशत फैल गया। बैरगनिया से सूचना मिलने के बाद डीएम के निर्देश पर डीएफओ के नेतृत्व में वन विभाग की टीम हाथी को काबू में करने और फिर से उसे नेपाल के जंगल पहुंचाने की जद्दोजहद में जुटा हुआ है। हाथी को भगाने के चक्कर में कुछ लोग जख्मी भी हुए हैं। हाथी ने फसल, पेड़ पौधे के साथ साथ घरों को भी नुकसान पहुंचाया है। यह हाथी जिस इलाके की तरफ जा रहा है, लोग हल्ला करने लगते हैं। बांस बल्ले के सहारे हाथी को दूर भगाने की कोशिश में जुट जाते हैं। इसमें वन विभाग की टीम भी सहयोग कर रही है। हाथी को दूर करने के लिए पटाखे भी फोड़े जा रहे हैं।
जानकारी के अनुसार नेपाल के रौतहट के चंदर निगाहपुर के जंगल से भटक कर यह हाथी नेपाल के गरुड़ा नगरपालिका क्षेत्र के शिवनगर, देवाही, गोनाही, उचडी, फिर मध्य नाड़ा नगरपालिका के सखबुआ, मिठबुआ, उसके बाद जमुना माई नगांव पालिका क्षेत्र के रामविलास बैठा, देवानंद, सोनार, जगरू, मंसूरी, जहीर, मंसूरी, वकील मंसूरी, मजीद मंसूरी आदि के घर संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हुए बिहार के सीतामढ़ी जिला में आ गया। हाथी शनिवार की देर रात नेपाल से बैरगिनिया के मसहा गांव होकर सुबह तक जुड़ियाही गांव के सरहे में पहुंच गया। वहां से चकवा होते हुए सुपी मथुरापुर गांव में प्रवेश कर गया। इस हाथी के आतंक को दूर करने के लिए सुपी में एसडीओ सदर के नेतृत्व में प्रशासनिक अधिकारी लगातार कैंप कर रहे हैं। वन विभाग की टीम ने हाथी को कंट्रोल करने के लिए प्रयास शुरू कर दिए हैं।
ये जंगली हाथी मेरे गांव में सुबह से ही उत्पात मचाया हुआ है। सुबह में जब लोग सब देखने के क्रम में पता चला कि हाथी आया है तो ये प्रेस रिपोर्टर के काम शायद करते हैं, उसमें गए ये फोटो लेने के क्रम में और इनको हाथी ने अटैक कर दिया। लगभग आधा घंटा के बाद इनको पता चला है लोग सबको तो उठा के हॉस्पिटल में लाए हैं यहाँ पे। उसके बाद अभी सीतामढ़ी लेके जा रहे हैं।
असल में हाथी को नेपाल लौटने में बाढ़ के पानी के फैले होने के कारण परेशानी हो रही है। हाथी को गांव से भगाने के दौरान ग्रामीणों पर हाथी ने हमला भी किया है और इसमें कुछ लोग जख्मी भी हुए हैं। हाथी के हमले से एक मीडिया कर्मी भी काफी जख्मी हो गया है। बहरहाल इस हाथी के कारण बैरगिनिया इलाके के लोग रात में जग कर पहरेदारी कर रहे हैं ताकि हाथी रात को उनके गांव में फिर न घुस आए। खुलासा के लिए सीतामढ़ी से चन्दन देव की ये खास रिपोर्ट।